एक अगस्त यानी आज का दिन इतिहास में खास महत्व रखता है। आज के दिन कुछ ऐसी घटनाएं घटित हुई जो इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज हो गई। एक अगस्त को विश्व स्तन दूध दिवस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है और एक अगस्त को ही लोकमान्य तिलक स्मृति दिवस भी होता है। आज ही के दिन 1732 में बैंक ऑफ इंग्लैंड का उद्घाटन किया गया था। एक अगस्त सत्रह में कैरोलिन हर्शेल धूमकेतु की पहली महिला खोजक बन गई। और आज ही के दिन अठारह सौ उनहत्तर में भारतीय नागरिक सेवा अधिकारी हरकोर्ट बटलर उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल बने थे। आज ही के दिन अठारह सौ तिरासी में डाक सेवा को महत्व देने के लिए ग्रेट ब्रिटेन में अंतर्देशीय डाक सेवा की शुरुआत की गई थी। एक अगस्त 1914 में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत जर्मनी एवं रूस द्वारा की गई। और आज ही के दिन 1920 में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने अहिंसा पूर्वक असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। आज ही के दिन 1924 में सऊदी अरब के राजा शाह अब्दुल्ला का जन्म हुआ था। एक अगस्त 1946 में संयुक्त राज्य अमेरिका में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना की गई। और आज ही के दिन 1960 में पाकिस्तान की पुरानी राजधानी को कराची से बदलकर इस्लामाबाद में तब्दील कर दिया गया। और आज ही के दिन 1965 में ब्रिटिश टेलीविज़न पर सिगरेट विज्ञापन प्रतिबंधित किया गया। एक अगस्त 2000 में ईरान में पहली बार महिलाओं को भी मदरसों में इमाम बनाने का अधिकार दिया गया। आज ही के दिन 2000 में अली सरदार जाफरी, जो प्रसिद्ध शायर हैं, उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और आज ही के दिन 2007 में अंतर्राष्ट्रीय गणित ओलंपियाड का आयोजन वियतनाम के हनोई शहर में हुआ था, जिसमें भारतीय टीम के छह सदस्यों ने तीन रजत पदक जीते थे। एक जुलाई 2008 में भारत के विशेष निगरानी समझौते को अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के बोर्ड द्वारा हरी झंडी दिखाई गई थी। और आज ही के दिन 1913 में प्रसिद्ध लेखक देवकी नंदन खत्री का निधन हुआ था। और आज ही के दिन 1920 में स्वतंत्रता सेनानी बाल गंगाधर तिलक का निधन भी हुआ था। और आज ही के दिन 1919 में प्रसिद्ध लेखिका अमृता प्रीतम का जन्म हुआ था। Bureau report D5 channel Hindi.